हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं श्रवण पटवा और आप देख रहे हैं नॉलेज ऑल अबाउट। आज के इस वीडियो में आप मोबाइल से ईमेल भेजना और ईमेल को फॉरवर्ड करना सीखेंगे। आजकल ईमेल का यूज़ सभी ज़रूरी कामों में होता है। इसका सबसे ज़्यादा प्रयोग ऑनलाइन डॉक्यूमेंट को भेजने में होता है। आप किसी जॉब के लिए अप्लाई भी करते हैं तो आपसे ईमेल आईडी ज़रूर मांगी जाती है। किसी ज़रूरी डिटेल्स जैसे notes, document, photos, files files में वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट आदि को कम समय में भेज व प्राप्त कर सकते हैं। इसी के साथ आज का यह वीडियो ओपन करते हैं। ईमेल भेजने के लिए आपको अपने मोबाइल के ऐप्स में गूगल जीमेल को ओपन करना होता है। जीमेल को ओपन करने के बाद यहाँ पे यदि आपका ईमेल आईडी लॉगिन है तो सही है, यदि लॉगिन नहीं है तो यहाँ पे ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के आपको लॉगिन करना होता है। लॉगिन करने के बाद नीचे साइड में जो प्लस साइन बना हुआ है उस पर आपको क्लिक करना होता है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे फ्रॉम और टू शो करेगा। फ्रॉम में आपका ईमेल आईडी जो मोबाइल में लॉगिन होता है बाय डिफ़ॉल्ट आ जाएगा। टू में जिनको आपको भेजना है ईमेल आईडी उनका यहाँ पे टाइप कर लें। साथ ही यहाँ पे एक से अधिक लोगों को जिनको जिनको ईमेल भेजना है वह सब ईमेल आईडी यहाँ पे टाइप कर लें। साथ ही नीचे आप सब्जेक्ट और कंपोज ईमेल देख रहे हैं। सब्जेक्ट में जैसे कोई एप्लीकेशन आप भेज रहे हैं तो वह किस सब्जेक्ट से संबंधित है उसको यहाँ पे आपको लिखना होता है शॉर्ट रूप में। साथ ही कंपोज ईमेल में आपका जो एप्लीकेशन है उसका मुख्य बिंदु क्या है उसको आपको यहाँ पे टाइप करना होता है। मैं आपको उदाहरण के लिए बता दे रहा हूँ। इतना करने के बाद आपको जो है अटैच फाइल पे क्लिक करना होता है। यदि आपका फाइल जो है ड्राइव में है तो ड्राइव वाले पे क्लिक करें और अटैच फाइल पे क्लिक करने के बाद आप अपने मोबाइल के मीडिया पे चले जाएंगे। इस प्रकार आप अपना सभी डिटेल्स चेक कर लें। चेक करने के बाद जो है अटैच फाइल के साइड में जो है सेंड बटन होता है, उस पर आप क्लिक करते ही आपका ईमेल सेंडिंग होने लगेगा। यदि आपका ईमेल गलत हो जाता है तो कैंसिल बटन पे क्लिक करके आप कैंसिल भी कर सकते हैं। इस तरह दोस्तों ईमेल में एक ऐसा फैसिलिटी होता है कि जो आप ईमेल भेजते हैं या प्राप्त करते हैं, यदि किसी कारणवश डिलीट हो जाता है तो वह रिसाइकल बिन में 30 दिन के लिए रहता है। यदि 30 दिन के अंदर इसको आप रिकवर नहीं कर पाएंगे तो वह परमानेंटली यहाँ से डिलीट हो जाता है। डिलीट करने के बाद फिर वह आपको कभी नहीं दिखेगा। तो इस प्रकार जो है, जो ईमेल आप भेजते हैं, भेजने के बाद आपका सेंड बॉक्स में जाता है, लेकिन किंतु उससे पहले आपका आउट बॉक्स में जाता है। देखिए नथिंग is out box. यदि डाटा आपका ज़्यादा एमबी का है तो वह जाने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। तो इस प्रकार जब आप सेंड कर देते हैं तो आप ये चाहते हैं कि मेरा मेल गया है या नहीं, तो सेंड बटन पे यहाँ पे जब थ्री लाइन जो दिख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सेंड दिखाई देगा। सेंड पे जब आएंगे तो आपको दिखाई देगा कि कितने समय में भेजे हैं और वो आपको दिखेगा। जब उस पर आप क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे क्लिक कर गए कि फ्रॉम में आपका ईमेल आईडी दिखेगा और टू में किन के किन को भेजे हैं वह शो करेगा, और साथ ही यहाँ पे जो मीडिया आप भेजे हैं उसको भी दिखाई देगा। इसी में मैं आपको बता रहा हूँ कि ईमेल को फॉरवर्ड कैसे करना होता है। यदि कोई बोलता है कि आपको जो ईमेल आया है उसको मेरे पास फॉरवर्ड कर दीजिए, तो उस कंडीशन में आप कैसे करेंगे? तो इसमें आपको रिप्लाई, रिप्लाई और फॉरवर्ड का ऑप्शन आ रहा है, तो इस पर आपको फॉरवर्ड पे क्लिक करना होता है। फॉरवर्ड पे क्लिक करने के बाद आपको फ्रॉम में आपका ईमेल आईडी शो करेगा, टू में जो है आपको जिनको फॉरवर्ड करना है उनका ईमेल आईडी यहाँ पे टाइप कीजिए। टाइप करने के बाद यदि कंपोज मेल में कुछ आपको चेंजिंग करना है तो कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे यदि अटैच मीडिया और कुछ ऐड करना है तो ऐड कर करके भी आप भेज सकते हैं। इतना करने के बाद आपको सेंड बटन पे फिर से क्लिक करना होता है, उसके बाद फिर से वो उनके पास फॉरवर्ड हो जाएगा। ईमेल के अंदर एक और फैसिलिटी होता है कि आपका बहुत सारा ईमेल जब हो जाता है मोबाइल में तो सब्जेक्ट डालने से यही फ़ायदा होगा कि यहाँ पे सर्च इन ईमेल्स दिख रहा है। इस पे जैसे आप सब्जेक्ट लिखे रहेंगे तो यहाँ पे जब सर्च करेंगे तो उससे रिलेटेड आपका जितना भी रहेगा फ़ोटोज से, जैसे यहाँ पे किया हूँ तो देख रहे हैं कि यहाँ पे आ गया। इस प्रकार आप आसानी से बहुत सारे ईमेल्स के अंदर से सब्जेक्ट लिखा हुआ रहेगा तो आप आसानी से उसको जो है ढूंढ सकते हैं। तो इस प्रकार मैंने आपको मोबाइल के माध्यम से बहुत ही आसान तरीके से ईमेल भेजना और फॉरवर्ड करना सिखा दिया। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक अलग वीडियो में एक अलग टॉपिक के साथ। जो लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं वो लोग कृपया मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एवं सब्सक्राइब करें। मैं ऐसे ही टेक्निकल टिप्स एवं ट्रिक्स अपने चैनल पर लेकर आता हूं। तो thanks for watching.